भारी डिमांड कि सर बाकी रेलवे के share तो उछाल मार दिए, पैंतीस से सौ रुपया कहां कहां तक पहुंचा दिए। आज बात करेंगे हम लोग IRFC Indian railway finance corporate limited, जो कि एस्टेब्लिश्ड हुआ था 1986 में। और इसका मेन जो पर्पस था वो क्या था कि भाई रेलवे के विकास के लिए फंड को बोरो करना, उसके एसेट्स को क्रिएट करने के लिए, संपत्ति क्रिएट करने के लिए क्या करना कि भैया फंड को बोरो करना, लीज पे लेना, finance यानी उसके संपत्ति एसेट्स को लीज पे लेना, ताकि रेलवे का काम धाम चल सके। इसका जो share है वो ट्रेड कर रहा है और क्या इसके share के बारे में जानकारी निकल के आती है, क्या इसमें हमें अभी पैसे लगाने चाहिए, क्या share को परचेस करना चाहिए, कहां तक ये गिरेगा, कहां तक और उठेगा। इसके लिए हमें थोड़ा सा इसके फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में थोड़ा डिटेल्स में देख लेते हैं। फंडामेंटल एनालिसिस क्या करता है, उसके बाद हम लोग इसके कुछ आपके फेवरेबल पॉइंट्स और कुछ इसके नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। अगर आपने इस share को परचेज किया है तो कब तक होल्ड रखना है, बेचना है, या आपने नहीं परचेज किया है तो क्या कब परचेज करना है। इसकी जो मार्केट कैप्चरिंग है लगभग दो लाख तीस हजार करोड़ के करीब है, यानी जबरदस्त है मार्केट कैप्चरिंग। करंट प्राइस 176 यानी 52 वीक्स हाई पे चल रहा है। कंटिन्यूअसली डिविडेंड प्रोवाइड कर रहा है। बुक वैल्यू के हिसाब से लगभग ये भैया ओवर वैल्यूड चल रहा है। रिटर्न ऑन investment ठीक ठाक चल रहा है। पित्रोस्की स्कोर इसकी पाँच फाइव है, यानी लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर है। ग्रोथ इसकी माइनस में चल रहे हैं। बात करें इसके डेप्ट की तो भैया ह्यूज डेप्ट है इसके अंदर। आप बात करेंगे इसके कुछ होल्डिंग्स, प्रमोटर होल्डिंग, तो प्रमोटर होल्डिंग यानी कि सरकार के पास लगभग 86.4% के करीब पैसे हैं। तो भाई अगर सरकार के पास है तो ये डूबने तो नहीं देने वाली है, इतना तो क्लियर है कि सरकार के पास अगर पैसे इसके हैं तो पैसा तो भाई डूबेगा नहीं, चलेगा। हाँ, अब बात करेंगे इसके कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स। तो इसके जो बात करें हम लोग डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स यानी जो क्वालिफाइड डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स है उसकी जो होल्डिंग सेल सिर्फ वन परसेंट के करीब है, और उसी तरह फॉरेन जो क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स है उसकी भी होल्डिंग वन परसेंट करीब है। पब्लिक होल्डिंग भी सिर्फ ग्यारह परसेंट करीब है, यानी पब्लिक ने भी इसमें कोई बहुत ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाया है। ये अपने 52 वीक्स हाई पे चल रहा है। ग्राहम नंबर देखा जाए इसके बेसिस पे भी ये ओवर वैल्यू ट्रीट कर रहा है। पीजी स्कोर के बेसिस पे भी क्या कर रहा है, ओ, ये ओवर वैल्यू ट्रीट कर रहा है। तो क्या इसमें बाइंग ऑप्शन बनती है?
तो फॉर बाइंग ऑप्शन बनने का कारण इसमें और है, हम लोग देखेंगे कुछ इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट्स को भी देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। कंपनी का जो प्रोज है, यानी जो इसके अगर हम लोग मेरिट्स की बात करें, कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट्स की बात करें, तो पॉजिटिव इंपैक्ट्स में है कि कंपनी ने लगातार ग्रो क्या किया है भाई, प्रॉफिट ग्रोथ किया है, वो लगभग 25 सीजीआर ओवर लास्ट 5 इयर्स में, 5 साल में लगातार इसने क्या किया है, 25% का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट में वो अपना क्या किया, प्रॉफिट ग्रोथ किया है। लगभग 30% के करीब इसने अपना एक डिविडेंड अपने शेयर होल्डर्स को कंटिन्यूअसली प्रोवाइड किया है। तो इसके दो पॉइंट्स हैं जो कि इसके पॉजिटिव इंपैक्ट्स हैं, जहां पे हमें पैसे इस फंड में लगाने के लिए हमें इंस्पायर करते हैं, थोड़ा सा भाई चुलबुली मचाते हैं, हाँ मन में लड्डू फूटते हैं। लेकिन कुछ इसके नेगेटिव इंपैक्ट्स है, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानकारी ले लें, तब हम लोग बात करेंगे। नेगेटिव इंपैक्ट्स की बात करें तो लगभग 4.8 यानी लगभग 5 टाइम्स बुक वैल्यू से अधिक पे ये ट्रेड कर रहा है। कंपनी के लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है, टैक्स सिम लो, बहुत टैक्स रेट्स बहुत कम है। अब बात करें तो हाई डेटर्स ऑफ इतना डेज, यानी कंपनी के पास जो डेटर्स है, देनदार है, उनकी जो एवरेज पीरियड है लगभग 3730 दिन है, यानी 365 दिन होते हैं आपके पूरे साल के अंदर, यानी एक कई साल तक पैसे कंपनी को रिटर्न नहीं कर रहे हैं इसके डेटर्स। यानी कि यहाँ पे पॉजिटिव और इंपैक्ट्स, तो ग्रोथ रेट की बात करें तो यहाँ पे कुछ हम लोग पॉजिटिव इंपैक्ट देखें, ये हमारा कुछ नेगेटिव इंपैक्ट है भैया डेटर्स जो स्टॉक ट्रेडिंग कर रहा है वो लगभग 5 टाइम्स बुक वैल्यू से अधिक पे ट्रेड कर रहा है। लेकिन इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, अगर आप डिविडेंड के लिए इसमें पैसा लगाना चाहते हैं तो ये स्टॉक आपके लिए बढ़िया होने वाली है। जिस तरीके से इसने प्रॉफिट कंटिन्यूसली बना करके दिया है, ये भी कुछ सालों के लिए बढ़िया हो सकती है। लेकिन जिस तरीके से 52 वीक्स हाई पे ट्रेड कर रहा है तो चांसेस है कि इसके प्राइस कम होंगे, और जब भी कम होते हैं तो आप अपने पोर्टफोलियो को 1% 2% इस stocks में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब भी 2% 3% 4% की गिरावट आती है उस समय आप इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं, और अगर डिविडेंड के लिए अगर बाय करना चाहते हैं तो ये स्टॉक आपके लिए बेस्ट हो सकती है। वीडियो पसंद आती है तो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।